दोस्तों, आप सबके लिए एक बेहतरीन मौका है, जो भी न्यूजीलैंड में जाकर के काम करना चाहता है उनके लिए आज का ये जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। अगर आपका भी सपना हो न्यूजीलैंड में जाकर के जॉब करने का, एक अच्छा डिसेंट अमाउंट कमा करके वापस आने का, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि आज मैं बताने वाला हूं कि कौन इस जॉब में अप्लाई कर सकता है, क्या जॉब का रिक्वायरमेंट है अभी, कितना उम्र वाले इस जॉब में अप्लाई कर सकते हैं, क्या सैलरी मिलने वाला है आपको और कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं। इन तमाम चीज़ों के बारे में आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। तो वीडियो में आखिर तक बने रहें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर भी जरूर करें। अगर आप पहले बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ऑन करके नोटिफिकेशन बटन को ऑन रखें। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त अशोक कुमार साहू, करियर कोच, और आप देख रहे हैं Lavanya global career planner YouTube channel. दोस्तों, आज जो मैं जॉब बताने जा रहा हूं, इस जॉब के लिए चाहे आप किसी भी कंट्री के सिटीजन्स हो अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आप एशियन हो, नॉन एशियन हो, चाहे कोई भी कंट्री में आप अभी फ़िलहाल रह रहे हो, आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इंडिया से हैं और दुबई में काम कर रहे हैं या कतर या कुवैत में काम कर रहे हैं, तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। वीज़ा की बात करें तो वीज़ा खर्चा ज़्यादा नहीं होने वाला दोस्तों, सोलह सत्रह हज़ार इंडियन रुपये के अप्रॉक्सीमेट तक खर्चा होने वाला है और आपका जो वीज़ा है विद इन अ वीक और टू वीक्स में मिल जाने वाला है। समझ गए, एक हफ्ता से दो हफ्ता के बीच में आपको वीज़ा मिल जाने वाला है। कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं आगे मैं आपको मेरा कंप्यूटर स्क्रीन पर लेकर कर दिखाऊंगा कि क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, क्या टर्म्स एंड कंडीशन, तमाम चीज़ें आपको मैं दिखाऊंगा दोस्तों। ये जो जॉब है ये सीजनल जॉब है, ये फ्रूट पिकिंग का, चाहे वो कीवी हो चाहे एप्पल हो, क्योंकि न्यूजीलैंड में ज़्यादातर कीवी होता है और एप्पल होता है, तो उसको प्लकिंग या पिकिंग कह सकते हैं आप, उसके लिए ये जॉब है। अगर आप एक मेहनती बंदे हैं, अगर आपका उम्र 18 साल से ऊपर का है, तो आप इस जॉब में अप्लाई कर सकते हैं। बशर्ते हैं आप हेल्दी, फिटनेस आपका बराबर रहना चाहिए, आप इसमें अप्लाई करके जा सकते हैं। कैसे, आपको मैं लेकर चलता हूँ मेरा कंप्यूटर स्क्रीन पर, जहां पर आप देख सकते हैं कि आप कैसे अप्लाई कर सकते हो, कौन-कौन सा प्रोसेस है। आगे बढ़ने से पहले बोलना चाहूँगा, अगर आपके पास डॉक्यूमेंट की बात करें तो न्यूजीलैंड फॉर्मेट का सीवी एंड कवर लेटर होना चाहिए, पासपोर्ट तो होना ही चाहिए, ठीक है। उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर पहले आपको बता दूं मैं, supplementary seasonal employment work visa, ठीक है। तो ये जो है सीजनल वीजा है दोस्तों, जो छः महीना तक वैलिड रहेगा, छः महीना आप काम कर सकते हैं। वीजा डिटेल्स यहाँ पर आप देख सकते हैं, you can apply for this visa if you are already in New Zealand on a student और visitors visa and want to do seasonal work in the horticulture और विटीकल्चर इंडस्ट्री। तो वहां पर जो स्टूडेंट हैं या फिर अगर आप विजिटर वीजा में जाते हैं अभी, ठीक है, तो आप जा करके वहां सीजनल वीजा में काम कर सकते हैं।
लेंथ ऑफ स्टे है सिक्स मंथ, यानी कि जो वीज़ा आप इसमें अप्लाई करेंगे दोस्तों वो विजिट वीज़ा रहेगा, लेकिन आप सीजनल में वहाँ पर काम कर सकते हैं छः महीना के लिए। एज रेंज, आप हर बार मुझे पूछते हैं कि कितना एज होना चाहिए, कितना उम्र के लोग अप्लाई कर सकते हैं, तो 18 साल एंड ओवर, मतलब 18 साल के ऊपर वाले बंदे इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मैक्सिमम कितना साल इसमें मेंशन नहीं है, इसका मतलब यह है कि जब तक आप फिजिकली फिट हैं आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कोटा जो हर साल होता है दोस्तों, ये जो कोटा है हर साल निकलता है, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा है, आप हर साल जा सकते हैं। छः महीना वहाँ काम करें, छः महीना इंडिया आ गए, छः महीना अपना गाँव मतलब घर गांव जो भी है देख रेख करें, फिर से चले जाएं छः महीना के लिए, ठीक है। कॉस्ट, कॉस्ट पड़ता है 700 न्यूजीलैंड डॉलर, ठीक है। अगर आप इस एप्लीकेशन के लिए बात करते हैं तो इसका कॉस्ट जो है दोस्तों 700 न्यूजीलैंड डॉलर का प्राइस है। प्रोसेसिंग टाइम जो है प्रायोरिटी, मतलब तुरंत ही आपका वीज़ा अप्रूवल होने वाला है। With this visa you can plan और मेंटेन हार्वेस्ट और पैक क्रॉप्स और for an S S C approved employer. ये जो दोस्तों सप्लीमेंट्री सीजनल एम्प्लॉयर, यहाँ पर आप इसको क्लिक करेंगे तो आपको लिस्ट मिल जाएगा कि कौन-कौन सा एम्प्लॉयर है जो आपको नौकरी दे सकते हैं। बहुत ही क्लियर यहाँ पर गवर्नमेंट ने इंस्ट्रक्शंस दे रखा है साइट के द्वारा, तो आपको क्या करना है, थोड़ा रिसर्च करना है और अप्लाई करना है। थिंग्स टू नोट, आपको पता करना चाहिए, जानना चाहिए। You can apply for this visa if you are currently hold a visitor और स्टूडेंट वीजा, ठीक है। अगर आपके पास विजिटर वीजा है दोस्तों या स्टूडेंट वीजा है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। You can not include a partner और dependent children in your visa application. आप अपने साथ कोई पार्टनर को लेकर नहीं जा सकते या बच्चे को लेकर नहीं जा सकते, क्योंकि बहुत लोग सोचते हैं ना कि मैं अपना फैमिली को लेकर चले जाऊं, तो इसमें अलाउड नहीं है। आगे बात करते हैं what you need to apply, क्या क्या चाहिए आपको अप्लाई करने के लिए। तो check if you are eligible to apply for this visa and what supporting documents and information you need to provide. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, ठीक है। इससे पहले हम जान लेते हैं कि ये जो एम्प्लॉयर लिस्ट है दोस्तों, आप क्लिक करेंगे तो आपको सारा एम्प्लॉयर लिस्ट यहाँ पर आपको दिखने को मिल जाएगा। ये जितना है दोस्तों ये सारे कंपनी का नाम है। आप जितना आगे आगे जाते जाएंगे आपको बहुत कंपनी देखने को मिल जाएगा। ओके, यहाँ पर देखिए अप्रूवल पीरियड द एक दिसंबर 2023 से इकतीस जनवरी 2024, यानी कि भैया टाइम है आपके पास। आज है आपके पास छः जनवरी, छः जनवरी से आप अप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए अप्रैल तक है, अप्रैल तक इसका वैलिडिटी है, तो आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और ये हर साल के लिए, सिर्फ इसी साल का नहीं है, हर साल आपको इसी तरह का वैकेंसी देखने को मिलता है। ओके, अब यहाँ पर सारे सारे डिटेल्स दिया हुआ है, what you need to apply, process and cost, how to submit, conditions. तो एक बार अगर ये पढ़ लेंगे आप तो आपको समझ में आ जाएगा दोस्तों। You must provide proof of your identity, यानी पासपोर्ट आपको दिखाना पड़ेगा, ठीक है। यू मस्ट प्रोवाइड, जो हम डॉक्यूमेंट के बारे में बात कर रहे थे ना, तो सबसे पहले आपको आइडेंटिटी प्रूफ चाहिए, क्या क्या है आपके पास। So you must prove your, provide your proof of identity. You must provide proof of identity like two acceptable photo of your head and shoulders and your passport और सर्टिफिकेट टू आइडेंटिफाई। ठीक है, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो एक्सेप्ट फोटो आ जाएगा। फिर tips, your passport must be valid for at least three months after you plan to leave New Zealand. ठीक है, health, you must be a good health, मतलब आप फिजिकली स्ट्रांग होना चाहिए। Character, you must be good character. Genuine intention, जो आप जा रहे हैं आपका इंटेंशन क्या है, तो उसमें एक पेपर लिख के देना पड़ता है। You must genuinely intended to meet the conditions of your visa, right. Age 18 साल से ऊपर होना चाहिए। Location, you must be already in New Zealand, यानी कि विजिट वीजा में जाकर के वहाँ रुक जाइए एक दो दिन, आपको ये मिल जाता है। करंट स्टूडेंट, विजिटर और वर्क वीजा, ठीक है। Seasonal work, you must genuinely intended to do seasonal work for an eligible employer. जो एम्प्लॉयर का लिस्ट मैंने बताया उस, उस लिस्ट के तहत आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ऑनवर्ड ट्रैवल, वहां से फिर कहाँ निकल के जाएंगे, you must have ticket to leave New Zealand और enough money to buy one, ठीक है। या आपके पास आपके अकाउंट में एनफ मनी होना चाहिए जिससे कि आप एक टिकट खरीद सकते हैं, या फिर आपके पास ऑलरेडी रिटर्न टिकट होना चाहिए, ठीक है। नो प्रीवियस एसएससी और टीआरएसई वर्क वीजा, आपके प्रीवियसली पहले कोई वहां पर वर्क वीजा वगैरह नहीं होना चाहिए दोस्तों। डिटेल्स में देख लें यहाँ पर, देखिए टिप्स जो है, we will check our records to make sure that we have not already granted you a transition recognise seasonal employer और सप्लीमेंट्री सीजनल वर्कर वीजा, ठीक है। तो ये देख लीजिएगा, बहुत आसानी से आप जा सकते हैं दोस्तों। ओके, अब यहाँ पर जाके देख सकते हैं how to submit, submit कैसे करते हैं, तो देखिए यहाँ पर आप पे कर सकते हैं 700 New Zealand dollar by credit card और डेबिट कार्ड। पोस्ट एड्रेस जो है ये इमिग्रेशन न्यूजीलैंड का है, ठीक है। कुरियर एड्रेस वहाँ का है, वहाँ पर कुरियर कर सकते हैं। कंडीशंस, वर्क क्या करना है, स्टडी कौन और ओवर ट्रैवल, सारी चीज़ मैंने पहले बता दिया है। वीजा एक्सपायरी होने से पहले आपको न्यूजीलैंड छोड़ देना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों, हमने पूरे डिटेल्स में पढ़ लिया है। अब इसी तरह से आप अपना जॉब अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका न्यूजीलैंड जाकर काम करना है सिक्स मंथ का, तो अभी आप विजिट वीजा अप्लाई करें, फटाफट हो जाएगा। विद इन ए वीक आपका विजिट वीजा अप्रूवल हो जाता है। वहाँ पर जा करके आप सीजनल, सीजनल वर्क काम कर सकते हैं छः महीना के लिए। तो आपके लिए एक बहुत अच्छा मौका है ये जा करके काम करने का। तो देखा दोस्तों कैसे आप अप्लाई करके जा सकते हैं इसमें स्टूडेंट और विजिट वीजा। तो मैं कह, मैं कहना चाहूँगा भाई जो भी बंदा भी जाना चाहता है फटाफट अपना विजिट वीजा अप्लाई करें, विद इन ए वीक आपको विजिट वीजा मिल जाता है, ठीक है। आप फट से चले जाएं न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड में जाकर के आप सीजनल वीजा ले सकते हैं। मैंने आपको एम्प्लॉयर का लिस्ट बता दिया है, तो उस एम्प्लॉयर को आप पहले से सही भेज दीजिए, ठीक है, पहले सीवी भेज के रखें और जब जाएंगे तो ज्वाइनिंग हो जाएगा यार, बहुत आसानी से आपको जॉब मिल सकता है। आप अच्छा खासा इनकम करके छः महीने के बाद वापस आ सकते हैं, अपना गांव में जो भी खेती बाड़ी है जो भी कर सकते हैं, फिर से दोबारा जा सकते हैं। तो ये बेहतरीन मौका है। यहाँ पर बहुत सारे जॉब हर साल निकलते हैं, लगभग छः हज़ार, साढ़े छः हज़ार करीब, साढ़े छः हज़ार करीब वैकेंसी हर साल रहता है। और वो मंथ ऑफ नवंबर से शुरू होता है, दिसंबर तक, जनवरी तक। तो पहले ही अगले साल क्या करें, अक्टूबर नवंबर से शुरू कर दें। जैसे आप धान आप काट लेते हैं ना, उसके बाद ही आप अप्लाई करना चालू कर दें ताकि आपके लिए आसानी हो, और इसी तरह आप हर साल जा सकते हैं, राइट। तो आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको बहुत कुछ समझ में आया होगा। अगर पहले बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं हर दिन लेके आता हूं आप लोगों के लिए। So thank you so much guys for watching. मिलते हैं एक और नया वीडियो में नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप रखें अपना ख्याल और मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।